हालो बूर्णिंग प्रेंट तिक मैं आपको जब भी एक्यू से रिलेटेड या फिर बिहार डिफरेंट में डिफरेंट कंपर्टेटिव से एक्जामनेशन से रिलेटेड कुछ भी मुझे इंफर्मेशन मिलता है तो मैं आपको बता देता हूं पहले भी जब साथ जनवरी को मैंने आपकी एक्यू से रिलेटेड अपडेट किया था कि पूरा क्लाज हम लोगा साथ जनवरी से एकी जनवरी तक ओनलाइन कर दिया गया हूं मैंने बोला था एक्यू से कुछ भी आएगा नए अपडेट तो मैं कर दूँगा एक दू और 20 जनवरी तक जितने भी बिहार में एक्जाम होने वाला था सब के सब को कैंसिल कर दिया है अगले आगाज तक ठीक है यह इंटर्नल था जो सब लोग को धीरे-धीरे कॉलेजेज लोग को फोरवर्ड कर दिया गया है एक्यू भी हमारा बिहार गवर्मेंट में ही आता है तो कोई भी चाहिए अम्बेवी एस हो बीए-एमस कॉलेज हो इंजिरानी कॉलेज हो बीची ओ एमस कोई एक्जाम अगर होने वाला था उस सारा को कैंसिल कर दिया गया और कल आठ जनवरी कब्रेट यह है कि जो एम्बेवेस का एक्जाम 19 जनवरी से एम्बेवीस और बीए-ए इनवर्सिटी में एकजाम नहीं होने वाला है सिर्फ दो कम होगा एक जो रिजल्ट तयार हो रहा थो रिजल्ट तयार होगा और ओनलाइन क्वास चलेगा तो एक चीज और एक यू का जो बीटे को भी फार्मा का रिजल्ट हम लोगा रह गया है पुर्ट समिस्तर का वह हम सबसे जादा संब्सक्राइब को आने का सबसे ज्यादा संब्सक्राइब उससे एक आग दिन आगे आ जाता था बहुत अच्छी बात है तो देखिए एक ही जैन्वरी को कुछ दूसरी बात है जो मैं बाद में अप्डेट करूंगा इसके बाद प्रिंस्पल को इंटर्नली जो है एक यू सारे इंजिर्यानिंग कॉलेज और भी फार्मा के कॉलेजेस को प्रिंस्पल को क्या इंस्ट्रक्शन दे दिया गया है अभी मैं थोड़ा सा टाइम कम है तो वह मैं आपको अप्डेट करूंगा यह अप्डेट है कि कि कोई एक्जाम नहीं होगा में बाद मे को इंफोर्मेशन मिलता है ठीक है या कुछ जानना चाहते हैं तो कॉमेंट आपका मेंस्ट वेलकम थाइंक यू है नाइस देग